Hello and welcome to everyone. So today we are going to discuss important topic from science and tech perspective, NB driver. So इसको Neighborhood Driver भी बोलते हैं। अभी रिसेंटली न्यूज़ के अंदर था, तो पहले ये देखते हैं न्यूज़ के अंदर क्यों था, ठीक है जी। NB driver, neighbourhood driver, basically ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एक टूल है कि कैंसर सेल को हमने कैसे डिटेक्ट करना है, ठीक है। ये एक नई टेक्निक आई है। आपको पता है कि UPSC टेक्निक्स के ऊपर जो नई टेक्निक आती है वहाँ पे काफ़ी क्वेश्चन पूछते हैं। तो यहाँ पे एक और टाइप का भी क्वेश्चन हमारे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि ड्राइवर म्यूटेशन, पैसेंजर म्यूटेशन, इनके बीच में क्या डिफरेंस है। तो अगर ये देखें तो इसको अभी आईआईटी मद्रास ने यहाँ पे लेके आई है, ठीक है। तो वहाँ पे उन्होंने ये डेवलप किया है बेसिकली। तो सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि पहले कौन सी टेक्निक थी और इसमें क्या फ़र्क है। और दूसरी बात कि भाई कैंसर होता क्या है। सो बेसिकली अगर मैं बोलूँ कि जैसे मान लो हमारी बॉडी के अंदर हर हर एक सेल, हर एक सेल का एक ग्रोथ पैटर्न है, एक लिमिट तक जाके उसकी ग्रोथ रुक जाती है, है ना। तो जैसे मान लो हमारे हर एक बॉडी का पार्ट है, उसकी एक लेंथ है, प्रॉपर लेंथ है, उसके हिसाब से वो सेल भी ग्रो करते हैं। लेकिन जब ये ग्रोथ अनकंट्रोल्ड हो जाए, ठीक है जी, उसको बोलते हैं हम कैंसर नॉर्मली। अब ये it means कुछ सेल के अंदर जैसे मान लो म्यूटेशन होगी कि उसके जो पैटर्न है, डीएनए का पैटर्न चेंज हो गया, है ना। तो अब म्यूटेशन होगी, अब उसकी जो कंट्रोल्ड ग्रोथ थी वो अनकंट्रोल्ड हो गई, अब उसको हम कैंसर बोल देते हैं। तो अब यहाँ पे हम अगर देखें तो ये तो हमें अभी समझ आया कि ठीक है जी, जो ग्रोथ है वो अनकंट्रोल्ड होगी तो उसको हम कैंसर बोलते हैं, इतना एक सिंपल भाषा में। अब कैंसर के अंदर दो चीज़ें होती हैं, जो म्यूटेशन, म्यूटेशन मतलब चेंज, डीएनए का बेस पेयर चेंज हो गया या अलग अलग टाइप की म्यूटेशन होती है, ठीक है। तो यहाँ पे चेंज समझो इतना। अब ये चेंज दो तरह की हो सकती है, एक होती है ड्राइवर म्यूटेशन, दूसरी होती है पैसेंजर म्यूटेशन, ठीक है जी। अब ये भी टर्म आपको UPSC प्री के अंदर पूछ सकता है। ड्राइवर म्यूटेशन वो होती है जिस जिसका लिंक कैंसर से होता है, मतलब अगर ये वाली म्यूटेशन हुई तो कैंसर होगा। पैसेंजर म्यूटेशन का कैंसर के ऊपर इंपैक्ट नहीं पड़ता, ठीक है जी। तो अगर हम सेल के अंदर देखें, जैसे म्यूटेशन हमारी बॉडी के अंदर जब से हमारा बर्थ हुआ काफ़ी बार म्यूटेशन हो चुकी होगी, लेकिन वो बहुत ही माइनर म्यूटेशन होती है, उसका कोई विजिबल इम्पैक्ट नहीं आता। अगर कोई बहुत ज़्यादा बड़ी म्यूटेशन हो तो फिर इम्पैक्ट आएगा, अदरवाइज़ म्यूटेशन थोड़ी बहुत तो होती रहती है। तो ऐसी म्यूटेशन जिनका कैंसर से लिंक नहीं है, उसको हम बोलते हैं पैसेंजर म्यूटेशन, जिसका लिंक है उसको बोलते हैं ड्राइवर म्यूटेशन। अगर एक और पिक्चर देखते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे कोई भी इनिशियल सेल है, कैसे ग्रो करता है, देखो एक सेल, उसके बाद उसका डिवीज़न हुआ, देन आगे चल के डिवीज़न हुआ। अगर मान लो यहाँ पे एक सेल के अंदर एक म्यूटेशन आ गई, अब वो म्यूटेशन, अब सेल तो डिवाइड करता रहेगा, अब वो डिवाइड करता जाएगा करता जाएगा, म्यूटेशन उसके अंदर आ गई तो वो कैंसर कॉजिंग सेल है मान लीजिए एक, उसके अंदर म्यूटेशन आ गई, अब वो दोबारा डिवाइड करता रहेगा करता रहेगा और वो बाद में ट्यूमर के कंटेक्स्ट के रूप में हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पे ये एक एग्जांपल है, ये जो इनिशियल सेल है नॉर्मल सेल है, इसके अंदर कोई इशू नहीं है। उसके बाद इसके अंदर थोड़ी बहुत म्यूटेशन होती है, तो पैसेंजर म्यूटेशन हुई, ठीक है जी। यहाँ पे हम देखते हैं इंट्रिंसिक पैसेंजर म्यूटेशन स्टार्टिंग के अंदर हुई, ठीक है जी, कोई, लेकिन आपको पता है पैसेंजर म्यूटेशन तो कैंसर से रिलेटेड नहीं है, तो कैंसर वाले कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद विद द टाइम क्या हुआ कि एनवायरमेंटल इम्पैक्ट हुआ, तो वहाँ पे भी आ, कुछ म्यूटेशन हुई, लेकिन ये भी अभी आ, कोई बहुत बड़ी म्यूटेशन नहीं है, ये भी पैसेंजर म्यूटेशन, पैसेंजर अपना कैंसर से रिलेटेड नहीं है। लेकिन विद द टाइम यहाँ पे अगर आप देखोगे ये वाला येलो वाला, ये ड्राइवर म्यूटेशन आ गई। अब ड्राइवर म्यूटेशन कैंसर बनाती है, अब ये बन गया कैंसर सेल, अब ये डिवाइड करता रहेगा और विद द टाइम ये ट्यूमर बन जाएगा। तो हमें ये समझ आया कि दो, पहले तो हम कहते हैं कि अगर म्यूटेशन होगी जी हाँ कैंसर हो सकता है, लेकिन अगर हम ध्यान से और डीप एग्जामिन करें तो म्यूटेशन भी दो टाइप की हैं, एक ड्राइवर जिससे कैंसर होता है, दूसरी पैसेंजर जिससे कैंसर नहीं होता, ठीक है। अब पहले जो कैंसर की, अब जो पहले टेक्निक्स थी उसके अंदर बात करते हैं, ठीक है जी। अब पहले जो हम कैंसर के बारे में हम पढ़ते थे वहाँ पे क्या होता था कि हमने उसका डायग्नोसिस कैसे करते थे। डायग्नोसिस के अंदर हम जैसे नॉर्मल सेल कुछ, ठीक है जी, जैसे आपने कुछ लार्ज ग्रुप के जो पेशेंट हैं, जो पर्सनस हैं, उनसे कैंसर सेल का सैंपल आपने ले लिया, ठीक है जी। अब उनका डीएनए सीक्वेंस हमारे पास आ गया, इनका डीएनए सीक्वेंस हमारे पास आ गया। अब इनका डीएनए सीक्वेंस हम नॉर्मल सेल से कंपेयर करते थे, नॉर्मल सेल से हम क्या करते थे, कंपेयर करते थे। तो हमें पता था कि जो कैंसर कॉजिंग सेल है उसके अंदर म्यूटेशन होगी, तो हम यहाँ पे हमें इतना पता लग जाता था इन सेल्स के अंदर म्यूटेशन है, ये कैंसर कॉजिंग सेल है, है ना। तो यहाँ पे एक म्यूटेशन है। अब ये हमारी टेक्निक थी पहले, लेकिन यहाँ पे म्यूटेशन के अंदर फर्दर अगर हम देखें तो दो टाइप की म्यूटेशन है, पैसेंजर है ना एंड ड्राइवर। ये हम अभी तक जो टेक्निक्स थी उसके लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट था कि इनको एग्जैक्ट पिन पॉइंट करना कि कौन सी ड्राइवर म्यूटेशन है, क्योंकि ये बहुत ही स्मॉल है, ड्राइवर म्यूटेशन बहुत ही स्मॉल नंबर में होती है। तो अभी तक जो टेक्निक थी इन दोनों के अंदर डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रही थी।
लेकिन जो एनबी ड्राइवर है, ये जहाँ पे अल्ट्रेशन हो रही है उससे नेबरहुड के सेल लेता है, उसके एल्गोरिथम लगा के ये ड्राइवर म्यूटेशन को डिटेक्ट करता है कहाँ पे ड्राइवर म्यूटेशन है। अब इसका फ़ायदा क्या, अब जब आप एग्जैक्टली पिन पॉइंट करोगे कौन सा सेल जो एग्जैक्टली कैंसर कॉजिंग है, जिसके अंदर ड्राइवर म्यूटेशन है, एक तो आपको टारगेट पता चल गया, उसके हिसाब से हम ड्रग भी बना सकते हैं जो एग्जैक्टली उसी एरिया के ऊपर इफेक्टिव हो, तो हमारी जो आगे इसकी ट्रीटमेंट है कैंसर की, डायग्नोसिस है, है ना, वो बहुत ही बेटर हो जाएगी अगर ये काफ़ी लार्ज स्केल के ऊपर काम आगे करती है। तो जो पहले टेक्निक्स थी वो म्यूटेशन तो बताती थी, लेकिन वो पैसेंजर ड्राइवर के अंदर डिफरेंस यहाँ पे बहुत ही डिफिकल्ट होता था एग्जैक्टली ड्राइवर म्यूटेशन को पिन पॉइंट करना। ये वाली जो टेक्निक है जो बनाई गई अभी, इसके अंदर हम ड्राइवर म्यूटेशन को पता कर सकते हैं। ये सिंपल भाषा के अंदर मैंने आपको बिल्कुल समझाया है, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये देख लेते हैं, जैसे ये है पैसेंजर नेबरहुड, इसीलिए नाम दिया गया है, जो अल्ट्रेशन है उसके नेबर सेल से हम डिटेक्ट करते हैं। वहाँ पे जैसे ये सीक्वेंस है डीएनए का, है ना, तो यहाँ पे पैसेंजर म्यूटेशन है, इसका सीक्वेंस अलग है, उसके बाद जो ड्राइवर म्यूटेशन है उसका सीक्वेंस अलग है। इसी सीक्वेंस को हम डिटेल के अंदर एनबी ड्राइवर यूज़ करके हम इसका जो डेंसिटी पता करते हैं कि कौन सा नंबर ज़्यादा है कम है या जो भी है, लेकिन वो हमारे काम का नहीं है UPSC पर्सपेक्टिव से। हाँ, ये जो कंसेप्चुअल क्लैरिटी है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे जैसे पैसेंजर ड्राइवर म्यूटेशन है, देन एनबी ड्राइवर यूज़ करके हम प्रोडिक्शन निकालेंगे। तो ये टेक्निक एक एडवांस टेक्निक है। तो ये हमें UPSC ने मान लीजिए आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि हाँ जो रिसेंट टेक्निक्स हैं उसके हिसाब से अभी तक हम पैसेंजर और ड्राइवर म्यूटेशन को डिटेक्ट नहीं कर सकते अलग अलग, वो अब गलत हो जाएगी क्योंकि अभी रिसेंट रिसर्च ने ये कर दिया। हाँ, वो बोले कि लार्ज स्केल के ऊपर, तो वो अभी तक तो कुछ हुआ नहीं, अभी अभी कल ही न्यूज़ के अंदर भी ये आया था, ठीक है। तो दूसरी बात, तो UPSC ये भी पूछ सकती है आपको स्टेटमेंट बेस के ऊपर driver mutation and passenger mutation क्या है, तो ये हमने ध्यान रखना है दोस्तों। तो यही है। तो एन बी ड्राइवर, अब आपको पता है इसका सिग्निफिकेंस भी क्या है कि आपको उतनी अच्छी ट्रीटमेंट, डायग्नोसिस वो सारा हमारा हो जाएगा। So this is all for today दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।